dear students welcome to the classes of ray academy we are studying double entry bookkeeping for standard 11 students presently we are studying about how to deal with gst how to prepare a purchase book in case of a gst gst के साथ आपके purchase book कैसे लिखा जाता है और इस कोस्चिन में मैं purchase return book के बारे में आपको बताऊंगा the question is record the following transactions in the purchase book of Kamla Stores दिल्ली from April 2020 जो भी दे रखा है यह in the books of Kamla Stores दिल्ली purchase return book here we will be writing purchase return book इसमें आपके columns देखो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 columns और यह column के अंदर date, particulars, laser folio, details, cost, input cgst, input sgst, input igst और amount होगा और यह जो columns होताई यह columns इसके अंदर amount में rupees के symbol होना चाहिए और यहां पर year लिख दो जो भी book में दे रखाए और यहां पर purchases returns यह Kamla Stores दिल्ली यह क्या चीज बेशता है हमें पता नहीं है तो purchases returns अप गूर्स लिखेंगे the first date being April 6th return goods to Ramesh brothers दिली तो April 6th return goods to Ramesh brothers दिली purchased 5000 5000 का उन से खरीदा था plus cgst, sgst 6% each इसका 6% 300 रुपय होता है cgst 5000 का 6% and sgst 5000 का 6% यह 300 यह 300 तो यह आएगा 5600 रुपय टोटल इट वी 5600 तो हमारे जो गूर्स का cost जो हम खरीदे थे और Kamla Stores दिल्ली वाले हैं हम हम Ramesh brothers दिल्ली को return कर रहे हैं तो within the state of दिल्ली हमारा cgst और sgst होता है यह आपको पता है दिल्ली बहार किसी से खरीदा था और वापस करेंगे तो at that time input IGST will be applied तो अभी जो cost है यह 5000 इस लाइन में लिखेंगे इस दो कोस्ट यह वाला आएगा this one see this one will come so now the dead six का जो answer है वह हमने करा 能 बुआ है अपरिल एट, return to proven ब्रदर्स मिलटे रिटान्म इम डिल्ली जोईजक्सान के अंतर नहीं है दिल्ली स्टेट जुरीडिक्शन के अंदर इट इज इन इउपी इज आलसे फेमस प्लेस तो इसमें इनको वापस करा परचेश दस अजार प्लास आईजिस्टी 12 परशंट उनसे कुछ चीजे खड़ी रहा था दस अजार का तो मिरड जब इउपी में होता है जो कि दिल्ली स्टेट के जुरीडिक्शन के बाहर है तो उसमें आईजिस्टी 12 परशंट लगा है तो आड़ आईजिस्टी इनपूट जीस्टी इनपूट आईजिस्टी दस अजार का बारा परशंट बारा सो तो टोटल कॉस्ट हो गया 11,200 11,200 लिखने का तरीका होता है कोस्ट पड़ा था 11,000 यह 10,000 इसको हम रिटन करेंगे और इनपूट cgst, sgst हैने है नहीं, we have input igst तो igst यहां लिखतेंगे, we will be writing the igst here, यह 12 बारा सो और तोटल यह दोनो का अडिशन होगा, यह ऐसी को यहां पर लिखतेंगे, this is igst तोटल कोस्ट बाद इसके बाद एप् एप्रिल 17 का लिखेंगे रिटर्न गोर्ष्ट महेश ब्रदर्स अफ़ 2000 महेश ब्रदर्स 2000 का प्लॉस सीजी एस्टी एस्टी 6% सीजी एस्टी इसका 6% 2000 का 120 और एस्जी एस्टी 2000 का 6% 120 तो यह 120 यह 120 यह तीनों को मिलाने के बाद यह 2400 2,250 हो गया तो इस में कॉस्ट में लिक्षोग 2000 रुप्पें यह कॉस्ट में आएगा और आपके जो चुष्ट 3 हुए सेजी एस्टी एस्टी इंपूट सेट्रल इस्टी गम्मेंट आप इंडिया का जो जी एस्टी 120 इधर लिखो इन्पूट्स जेस्टी कलम में अटेस्टे जो की उतर प्रदेश गवर्मेंट का होगा उपी गवर्मेंट का वान टोटी धा इस दो शेरिंग वाव इस बिग शेर्ड तो और यह तिन्नों का टोटलिंग आयमें इसका टोटलिंग यहां लिखो अमाउंट में अमाउंट मतला ग्रॉस टोटल इस टू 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 फोर जिरो यह हो गया अप्र देश वाट इस तो बेड़न इस आपको इसके कम्प्लीट आडिशन करना है यह सारे यह सारे कोलम्स को आड़ करना है और दिस इस इस दॉन अट अब दा मांथ एप्रिल थार्टी यूजुआली महीने के लिए बनता है एप्रिल थार्टी और यहां पे टोटल लिखेंगे और हर कलम को टोटल करते जाएंगे इस इस सेवेंटीन थाउजन इस इस पोर टोंटी इस इस फोर टोंटी इस इस तो इस एवर्स 19,040 रुपीज तो इसका ही जन्नल एंट्री करेंगे यानी पर्चीज अकाउंट डेबिटेड 17,000 इंपूट CGST डेबिटेड पर्चीज रिटन क्रिटेड और इंपूट CGST क्रिडिटेड इंपूट SGST क्रिडिटेड इंपूट IGST क्रिडिटेड और टोटल आमांट रि लिखेंगे इसी में we'll be writing the name जो के पर्चीज कंप्यूटर है कमला स्टोर्स दिल्ली तो इट इस लाइक दिस इसमें हमें ये दिशिज आर कमला स्टोर्स यहां पे नाम बदल गया है तो we'll be writing in the books of कमला स्टोर्स दिल्ली इसमें जर्नल इंट्री पास करेंगे जर्नल का फर्माट आज उनो इट इस पांच कलम बाले और अमांट यहां पे अमांट कलम में दोनो डेविट के दिमें रूपीज और यहां पे यह और अपे येर और अप्ड़ अप्रिल 30 इंडिविजुल पर दुकानदार जिनकों भेज रहें बिजनेस हाउसेश रमेश ब्रदर्स दिल्ली टोटल आमांट इंक्लूडिंग जीस्टी 5600 डेविट सोहन ब्रदर्स मिरट इंडिविजुल आमांट 11200 महेश ब्रदर्स 2240 यह इनको इंडिविजुली इंक्लूडिंग जीस्टी इतना रिटर्न होगा गुड्स तो एक एक करके टोटल एक पॉर्चीज रिटर्न कितना है इक राइट डान पॉर्चीज रिटर्न रिटर्न आउट वाड़ अकाउंट 17000 यह तिनों का 5000 11000 2000 जेस्टी काट के 1000 पे 17000 तू इनपूट सीजीएस्टी यह हमेशाव डेबिट होता है रिटर्न के टाइम पर गुड्स इसको क्यांसल करके क्रेडिट कर देते हैं टोटल एक पॉर्ट एक यह स्टी वह भी स्टेड जीएस्टी वह भी क्रेडिट कर देंगे क्यांसलेशन के ले on to input IGST जो मिरट कहा है वो IGST है तो यह तीनों हो गया और narration लिख देंगे being purchased goods returned for the month of April पूरा April महिने का यह एक एंट्री है और आज you know journal को हम हमेशा last में total करते हैं total करना चाहिए कभी कभी देर नहीं रखा है अगर आप फाइनल एक जामेट बीना अडिसन में जर्नल को छोड़ दिया तो हो सकता है आपके पर नंबर का प्राब्लम हो तो मार्क्स कर जाए तो इसके बाद ना मैंने क्या करना पूरा कोश्चीन को इने नटसल को अपने आप ट्राय कर रहा है तो ही चेक लाइक दीस आपर दीस पेज़ या कम्ला स्टोर्स दिल्ली और ही यह पर प्रिल थांटी गा जनल एंट्री देर खाय दोनो और यह ना प्रफेक्षान के लिए आपको खुदी कर के टेस्ट करना पड़े and these are all about your Purchase's Returns Book